दोस्तों अगर आपको याद हो तो टीवी इंडस्ट्री में एक बहतरीन और खुबसूरत अताकारा रही है नेहा सरगम जिन्होंने बहुत सारे सीपर डीपर हिट शोज जैसे चांद छुपा बादल में, हार जीत, डोली अर्मानुकी में अभिने किया है जिन्होंने हर सीरियल में अपने अलग-अलग किरदारों में डूप कर कुछ इस तरहा से एक्टिंग की है कि दरशक आज भी इन्हे छोटे परदे पर एक्टिंग करता देखना चाहते हैं लेकिन दोस्तों अपने बहुत सारे इंट्रस्टिंग कैरेक्टर से छा जाने वाली अभिनेतरी नेहा सरगम के बारे में तो आप सब कुछ जानते हैं पर क्या आप इनके रियल लाइफ फैमिली के बारे में जानते हैं कि इनके परिवार में कुल कितने सदस्य हैं, वो सब क्या करते हैं, कैसे दिखते हैं, अगर आप भी इनके परिवार के सभी सदस्य उसे रूबरू होना चाहते हैं, वीडियो के अंतक जरूर बने रहीगा, साथ ही छोटे परदे की इस खुबसूरत अक्ट्रिस के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूले। नाम संगीता दूबे है, जो आज भी एक हाउस वाइफ की जिन्दगी जी का लाइम लाइट से दूर रहती हैं, ममी बापा के बाद बात करें, इनके छोटी बेहन के बारे में तो उनका नाम मोहनी सरगम है, जो अपने नीजी जिन्दगी में आज बहुत ज्यादा खुश ह लेकिन अगर बात करें इनके नीजी जिन्दगी के बारे में तो हम आपकी जौनकारी के लिए बता दें कि ये 32 साल की उम्र में आज भी कुवारी हैं, लेकिन एक समय पर ये टीवी इंडस्ट्री के जाने माने अभी नेता नील भाट के साथ रिलेशन्शिप में रह चुकी और ये ही से इन दोनों ने एक दूसरे को डेटिंग करना शुरू कर दिया, लेकिन कुछ ही समय बाद आपसी तराफ की वज़े से नेहा सरगम ने नील भाट निरभर से ब्रेक अप कर लिया और ये अब फिलहाल अपने होम टाउन में रह कर अपना फ्री टाइम इंजॉई क कर रही हैं वही अगर बात करें कि इन्हें टीवी इंडस्ट्री में कौन सा अभिनेता पसंद है तो आपको ज़ानकर बड़ी हैरानी होगी कि इन्हें कुंडली भागया के करन लूत्रा यानिकी धीरज धूपर बहुत पसंद है जिनके स्टाइलिश लुक्स और गजब की स सरगम के फेविट बॉलिवूड आक्टर कौन है जिनकी फिल्में देख कर यहांसास के लोट पोट हो जाती है जिहां इन्हें बॉलिवूड इंडस्ट्री के गजब की कुमिटी अन्राजपाल यादव बहुत पसंद है जो अपने जोक्स और फणी आक्टिंग से इन्हें ह तो दोस्तों अभिनेत्री नेहा शर्मा की छोटी सी फैमिली से मिलकर आपको कैसा लगा आप अपना एक्सपीरियंस हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए साथ ही छोटे परदे से जुड़ी ऐसी और भी मज़िदार वीडियो को देखने के लिए आप हमारे च